तो आज के हमारी इस online class में हम Power BI के बारे में बात कर रहे हैं तो Power BI में हम functions, DAX functions बात पर discuss कर रहे थे और previous class में आया था, if formula कैसे perform करता है, if and all आज हम बात करेंगे nested if के बारे में, nested if कैसे perform करता है और सबसे पहले एक data connect करेंगे पहले तो हमने Excel Seat से data connect करने के लिए क्लिक किया है हम यहाँ पर आते हैं और Excel Seat में हम यहाँ पर Excel Seat को select करके connect पर क्लिक करते हैं और file को select करते हैं data को select करते हैं then hit seat को select करते and load कि यहां हम आते हैं डेटा में लगा आ पा रहा है तो अब हम चाहते हैं डेटा में हमारे पास देटा है इसमें हमारी क्वान्टेटी है तो मैं इसमें चाहता हूँ slab देना जैसे कि slab में हमारा total calls है तो अब ही क्या है कि हमें बताना है कि calls का grading क्या है जिसने 40 इसमें grading की बात करे तो जिसने 0 to 40 calls किया है और C category में आएगा 40 to 80 call किया है और B category में आएगा और जो 80 डू या greater than 80 माल दीजे तीन कसे लगते हैं जो क्रॉल किया है वो एक category में आएगा तो एक category यहां पर डाला है तो new columns में आते हैं पहले हम और यहां पर हम category select करते हैं और यहां पर जितने हैं कि if select किया logical test हमने दिया total calls पर हमने बुला कि अगर less than equal to 40 है तो less than equal to 40 है तो यहां आ जाए category C and if the total call less than equal to अगर category है तो यहां हो जाए category B and again if हमने total calls लिया और ग्रेटर दैन है 80 तो है तो यहां पर आपको आ जाए तो हमने कितने इफ लगा तीन हमारी तीन कंडिशन थे इसने हम यहां पर तीन इफ लगा है हुआ है जी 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 इसी कि आगर माले मुझे slab incentive दे रहा हूं मैं getting incentive जाता हूं एक exam पर और मैं करता हूं यहां पर कि यहां देता हूं मैं I N C I N C और यहां अगें देता हूं इस जी हां इस इस में हम देते हैं लॉजिकल टेस्ट क्वांटिटी अगरी अंगर और 40 अवंडर कार्टी कार्टी तो फिफ्टीन हंडेड आंटी टी हमें कंडीशन ब्रहा दिया इसमें ठीक है यहां पर अगरवाज फॉर अगरवाज फॉर अगर देता हूं या इस कंडीशन भी इसमें लगा सकते हैं अब आपने देखा तो मैं ब्राइकर क्लोज करने की जरूद नहीं है वह इसमें फॉर फंक्शन आज़से माल जिए न मैं कॉंटिटी और टोटल कॉल्स को डिवाइट करना चाहता हूं एक कॉंटिटी के लिए कितने कॉंट कॉंटिटी करना है तो कॉंटिटी के नाम से में स्वाइट बना देते हैं प्रोल्म क्या होती है कि कि अगर मैंने यहां पर कर दिया कि टोटल कॉल्स को हमने डिवाइट कर दिया पॉंटिटी से तो यहां पर प्रोलम हो सकती है अभी तो चलो रॉट है, अमुझे इस रिजल्ट को राउंड करना है तो हम यहां राउंड का फॉर्मला भी इपा सकते हैं . बोटी से पॉलम हो सकती है . क्या पॉलम हो सकती है ? कि अगर जीरो हुआ तो हमाल इस जीरो को इस जीरो को कि यूपी यहा है उसको डिवाइट करना चाहते है । إसके ग्रांड टोटल किसी नंबर को जीरो से दिवाइट तो नहीं कर सकते हैं नहीं तो आप असा लगता है कि एरॉर आने की चांसिज है तो इसमें आप इफ एरॉर का फॉर्मूला लगा सकते हैं कि यहां पर देते हैं कि यहां पर जीरो कर देता है जहां पर एरॉर होगा वहां पर जीरो या जो भी टेक्स या कोई भी लिखना चाहते हैं इसका योज आप इस एक फॉर्मूला होता है स्विच का स्विच फॉर्मूला क्या होता है जैसे कि मुझे किसको चेक करना है तो माल मुझे चेक करना है सी आई डी को ठीक है मैं मुलता हूँ कि एकर सी आई डी वान है तो यहां आना चाहिए न्यू देलिए किलमाटों गॉआ में ठीक है अगर टू है तो आना चाहिए मुंबाई अगर थ्री है तो आना चाहिए बोल करता है अगर फॉर है तो आना चाहिए इसमें क्या खासी दिख रही है आपको से इसमें हमने कई सारे कंडिशन्स लगाया है लेकिए यहां कि हमें इफ लगानेगी जूए अगर इसी चीज़ को इफ करेंगे तो मुझे यहां तार इफ लगाने पड़ेंगी जी जी हम एक बार में इसमें लेकि इसमें दिक्कात क्या है कि एक जालो को लेता है यहां सिक्वेंश में जरूवत नहीं है हम यहां पर दो के जगा पर बाइस भी कर सकते हैं हुम ठीक है है हुँ यह की जगा पर हाँ बाइस भी कर सकते हैं है कि लिए है जी है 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 हुआ है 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 टूज फॉर्म वर आशे चूज समने कार से बावर बहीं है और चूज में है सब्सक्राइब करें तो हम आपको कुछ लिस्ट ऑफ दा कॉस्ट देते हैं जिसको आपको पावर वियाई में सॉल्व करते हैं जी सर्फ दा तो उसकी फोटो इसकी भी बहुत सकते हैं आपको अच्छा बात अगर नहीं बहुत पाए तो उसकी फार्मुले एक्सल फार्मुले लिख दीजिए गाज़िए ठीक है लेकिन यह मुझे जाता है आपको जरूबत है इसमें दस कोश्टन्स है तो आपको क्या करना है इसको कॉपी करना है इसको कॉपी करना है और एक्सल इसमें पावर भी आई के इसमें पर जाना है और यहां पर आपको एंटर डेटा और इसको आप पूरे को इसको पूरे को स्लेक करके और आप पेस करें और इसका आप कोश्टन वान कर दीजिए इसमें आप निया कोलम आड़ कीजिये और इसको टेबल के आउता है बारबार इसको और इसके प्राफ को जो फॉर्मुला जो कंडीशन हाद दी को क्या में कमीशन निकाल देन देन शिस्टी तो कौंटिटी मुटिप्लाइबाइब रूट्टी हम यहाँ पे हमें आमने कमेशन निकालने है और यहां में अधिकानिशन दे लिया है कि क्या क्वार्टी T is greater than 40 quantity multiply by 40. नहीं है 60 हे माफिजी है अगर इसी अगर गारी जीदो. जीदो जीदो. टीक है? इसके साथ भी करना है आप बिदा है, बिदा है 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 इसके साथ करके मुझे भी जब जीदा है. मैं आपने इसके साथ बिदा है. कोई दिक्कत हो, डाउट हो.